आज का क्लास बहुत स्पेशल है। रीजन क्या है स्पेशल है? सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस पे डिस्कस करने वाले हैं, that is long straight wire, लंबे ऋजुरेखीय चालक तार। मैं पहले हेडिंग लिख लेता हूं, फिर आपको बताता हूं कि लंबे ऋजुरेखीय चालक तार का मतलब क्या होता है, क्यों लंबा ऋजुरेखीय बोला गया है, और कई जगह पे तो इन्फिनिटली लॉन्ग स्ट्रेट वायर बोला गया, अनंत लंबा ऋजुरेखीय चालक तार बोला गया। इस बारे में बात करते हैं अपन, ठीक है। तो अच्छे से आप देखेंगे एक एक चीज़ों को और समझेंगे बात को, ठीक। तो यहाँ पे लिख रहा हूँ heading, magnetic field intensity due to long straight wire, लंबे ऋजुरेखीय चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लंबा ऋजुरेखीय चालक तार का मतलब क्या होता है, पहले इस चीज को हम समझते हैं कि लंबा ऋजुरेखीय चालक तार का मतलब, लंबा मतलब बहुत लंबा, ऐसा भी हो सकता है। चलो अच्छा, ऋजुरेखीय का मतलब क्यों बोला गया, स्ट्रेट क्यों बोला गया, स्ट्रेट का क्या मीनिंग है, इस स्ट्रेट जो वर्ड है इसका क्या मीनिंग है, इस बारे में समझते हैं। बिल्कुल मैं आपके अभी कमेंट्स को रीड नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे फोकस लगा रहा हूँ आपको कि समझा दूँ। मैं भी चाहता हूँ कि आप अभी कमेंट वमेंट कुछ भी ना करें और टॉपिक को समझें, और जहाँ समझ में आता जाएगा यस करें, कन्वे करते चले जाएं, फिर बहुत मजा आएगा, ठीक है। देखो मैं अगर बोलूँगा लंबा तार तो मेरे पास दो लंबा, ये भी एक लंबा तार है और ये भी एक लंबा तार है, दोनों को मैं बोल सकता हूँ लंबा तार, लॉन्ग वायर। क्या बोल सकता हूँ, लॉन्ग वायर या conductor wire, current carrying conductor wire, ऐसे भी बोल सकते हैं, लॉन्ग वायर है, चलेगा। लेकिन इसको मैं ना एकदम सीधा नहीं बोल सकता, एकदम स्ट्रेट नहीं बोल सकता। लॉन्ग तो है लेकिन ये स्ट्रेट नहीं है, ये स्ट्रेट है। ये क्या है, स्ट्रेट है, ऋजुरेखीय है। क्या है ये, ऋजुरेखीय है। मतलब दोनों में फर्क क्या है, दोनों में फर्क है कि यहाँ पे हर जगह पे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन जो है ना अलग-अलग दिखा रहा है। हर जगह पे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन क्या हो रहा है, अलग-अलग दिखा रहा है। जैसे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन इधर आ गया, फिर इधर आ गया, फिर इधर आ गया, आगे जाऊंगा तो इधर। देखो करंट एलिमेंट का डायरेक्शन ना हर जगह पे अलग-अलग आ रहा है। इस जगह पे जाएंगे तो ऐसा ही हर जगह पे अलग-अलग आ रहा है। तो हर जगह पे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन अलग-अलग आ रहा है, हर जगह पे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन अलग-अलग आ रहा है। मतलब, मतलब ये हुआ कि भैया ये जो है ना, ये लॉन्ग तो है, लंबा तो है, लेकिन स्ट्रेट नहीं है।
अब आपके समझ दिमाग में है कि लंबा और स्ट्रेट में क्या फर्क होता है। स्ट्रेट का मतलब एकदम सीधा, स्ट्रेट का मतलब क्या होता है? सीधा। हम बोलते हैं ना, कोई हमसे एड्रेस पूछता है तो बोलता है आप एकदम स्ट्रेट निकल लो और वहां से लेफ्ट टर्न ले लेना, ऐसे ही बोलते हैं ना। स्ट्रेट का मतलब क्या हो? उस स्ट्रेट का मतलब होता है कि एकदम सीधा। बात समझ रहा होगा, बात अगर क्लिक कर रहे होगे तो यस सर कन्वे करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस बात पे, इसी चीज़ पे सारे चीज़ छुपा हुआ है। पहले कॉन्सेप्ट को समझने से पहले इस चीज़ को समझ लेते हैं क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, ठीक है। हमने अपने टॉपिक में लंबा तो लिखा है, लंबा दोनों ही तार है, लेकिन ऋजुरेखी का मतलब होता है स्ट्रेट। लॉन्ग तो है लेकिन साथ में क्या बोला, स्ट्रेट बोला। स्ट्रेट का मतलब ऐसा होता है कि जिसके हर जो करंट एलिमेंट होगा, करंट एलिमेंट हमने बता रखा बता रखा पिछली क्लासेस में, है ना। तो ये इसका जो करंट एलिमेंट है, ये इसका क्या है, करंट एलिमेंट, ठीक है। ये करंट एलिमेंट, हर करंट एलिमेंट का डायरेक्शन अलग है। ये इसका करंट एलिमेंट सी लिख दे रहा हूं ना, करंट एलिमेंट, ये इसका करंट एलिमेंट, हर जगह पे करंट एलिमेंट का डायरेक्शन क्या है, अलग अलग है। करंट एलिमेंट का डायरेक्शन अलग अलग है, इस वजह से ये ऋजुरेखी नहीं हो सकता, स्ट्रेट नहीं हो सकता। तो मुझे एक ऐसा वायर चाहिए, मुझे एक ऐसा वायर चाहिए जिसमें लंबा तो हो, लंबा होगा तो उसमें बहुत सारे क्या होंगे, देखो एक जो वायर होता है ना, उस वायर में ना बहुत सारे क्या होते हैं, करंट एलिमेंट्स होते हैं। क्या होता है, एलिमेंट मतलब अवयव, और एक पदार्थ बहुत सारे अवयवों से मिलकर बनता है। एलिमेंट का मतलब क्या होता है, छोटा सा पार्ट, और कोई ऑब्जेक्ट और कोई सिस्टम बहुत सारे पार्ट से मिलकर बनता है। बात समझ में आ रही है ना। तो एक जो वायर होगा बहुत सारे करंट एलिमेंट से मिलकर बनता होगा, लेकिन मैं इसको स्ट्रेट नहीं बोल सकता हूँ, इसको ऋजुरेखी नहीं बोल सकता हूँ। मैं स्ट्रेट और ऋजुरेखी उसको बोलूंगा जिसका एकदम वैल्यूज एकदम क्या होना चाहिए, स्ट्रेट होना चाहिए। मतलब, मतलब उसके हर एलिमेंट का वैल्यू, उसके हर एलिमेंट का वैल्यू, हर करंट एलिमेंट का वैल्यू एक ही डायरेक्शन में हो, एक ही दिशा में हो, एक ही दिशा में हो। तो मैं देख रहा हूं कि यहाँ पे जो करंट एलिमेंट आ रहा है उसका डायरेक्शन भी सेम, देखो सबका डायरेक्शन सेम है, सबका डायरेक्शन सेम है, एक ही सीधे में जा रहा है, ठीक है। जब किसका देखोगे तो ये ऐसा आ रहा था, ये ऐसा जा रहा है, ये ऐसा आ रहा है, ये ऐसा जा रहा है, ये दोनों ऐसे जा रहे हैं। जबकि इनको देखूंगा तो सब एक ही लाइन में आ रहे हैं। तो ये स्ट्रेट नहीं है, ये स्ट्रेट है, इसको ऐसे हो जा रहा है, ये ऐसा, फिर ऐसा, समझ में आ रहा है ना। उम्मीद करता हूँ क्लिक कर गया हो कि लंबा ऋजुरेखी चालक तार का मतलब क्या होगा। लंबे ऋजुरेखी तार चालक तार का मतलब होता है भैया ऐसा तार जो एकदम क्या हो, स्ट्रेट हो, ऐसा तार जिसके करंट एलिमेंट्स क्या हो, एकदम एक ही लाइन में हो, करंट एलिमेंट्स क्या हो, एक जैसे ही हो, एक ही डायरेक्शन में हो। उम्मीद करता हूँ क्लिक कर गया होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि सर इसका क्या मतलब है, इसका क्या फायदा है। फायदा है, फायदा यह है कि अगर एक एलिमेंट का निकल गया तो अपन पूरे का निकाल सकते हैं। बात को समझने की कोशिश करना, करंट एलिमेंट वेक्टर क्वांटिटीज है यार, बात को समझो। मैंने कहा था कि करंट एलिमेंट जो वेक्टर क्वांटिटीज है, अगर वेक्टर क्वांटिटीज जो सभी का डायरेक्शन अगर एक में तो एक को निकाल दिया, सबको निकाल दिया।
बात तो समझ में आया कि नहीं है? करंट एलिमेंट का मतलब क्या होगा? वो वेक्टर क्वांटिटीज मैंने लास्ट टाइम भी बताया था। अगर वेक्टर है तो उसकी डायरेक्शन क्या होगी, अगर सदिश है तो उसकी दिशा क्या होगी, सदिश है तो उसकी दिशा हमेशा क्या होगी, धारा के बहने की दिशा में होती है, धारा के बहने की दिशा में होती है। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, धारा की बहने की दिशा में। लेकिन जब जोड़ने की बात ली, बा, बारी आती है, डायरेक्शन अगर अपन, अ, सदिश वाला अगर जोड़ते हैं तो अगर डायरेक्शन चेंज होता है तो प्लस माइनस आना चालू हो जाता है, तो एग्जैक्ट वैल्यू निकलेगा नहीं क्योंकि प्लस माइनस आना चालू हो जाएगा, दिशा अलग अलग है। लेकिन अगर सबकी दिशा एक है तो मैं अगर एक एलिमेंट को निकालूंगा तो पूरे के पूरे वायर का मैं निकाल सकता हूँ। नहीं समझ में आया? करंट एलिमेंट का मतलब क्या है? क्योंकि बायो-सेवर्ट के बेसिस पे निकालना है, और बायो-सेवर्ट ने क्या बोला है कि भैया मेरा जो पूरा लॉ है ना सिर्फ करंट एलिमेंट के इर्द गिर्द घूमता है, करंट एलिमेंट चाहिए तभी मेरा काम करेगा, नहीं तो काम नहीं करेगा। अगर एक एलिमेंट का वैल्यू पता चल गया, पूरा एकदम लॉन्ग स्ट्रेट है, तो मैं पूरा का आसानी से निकाल सकता हूँ। ठीक, उम्मीद करता हूँ मेरी बात क्लिक कर गई, क्योंकि इससे ज़्यादा डिस्कस करने के लायक टॉपिक है नहीं, और उम्मीद करता हूँ चमक गया होगा, ये सारी चीज़ें आपको समझना चाहिए। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक क्लिक कर गया होगा, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक क्लिक कर गया होगा। अब हम टॉपिक को आगे कैरी ऑन करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ लॉन्ग STRAIGHT WIRE आपको समझ में आ गया होगा कि लॉन्ग STRAIGHT WIRE होता क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले एक लॉन्ग STRAIGHT WIRE ले लेते हैं ऐसे। ये लॉन्ग STRAIGHT WIRE सबको दिख रहा है ना, लॉन्ग STRAIGHT WIRE, ठीक है, वेरी गुड। तो ना इसके ना ये कहीं पे पॉइंट है, कहीं पे भी पॉइंट ले लेना, जरूरी नहीं कि वहीं पे लो, यहाँ पे भी ले लो। चलो यहाँ पे एक पॉइंट है ओ, ओ से आर डिस्टेंस पे एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट पी है, और इसमें करंट ना इस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में ऐसे करंट फ्लो हो रहा आई, कौन सा करंट फ्लो हो रहा आई, ठीक है। तो मुझे करंट एलिमेंट चाहिए, तो मैंने यहाँ पे करंट एलिमेंट लिया, ऐसा करके एरो बना दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। एक करंट एलिमेंट, ठीक, जो इससे कितने डिस्टेंस पे है, इससे स्मॉल एल डिस्टेंस पे है, ठीक है, स्मॉल एल डिस्टेंस पे है, और इसकी जो लंबाई होगी ना वो डी एल होगी। कितनी होगी? D L. D L क्यों होगी वो पूछा, क्योंकि करंट एलिमेंट का डायरेक्शन हमेशा क्या होता है, स्मॉल होता है, छोटा होता है, डी एल होता है, मैंने पहले बता रखा है। ये अगर ऑब्जर्वेशन पॉइंट है तो इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट को मैं क्या करूँ, अच्छा एक और बात, ये वायर इनिशियल पॉइंट है और ये फाइनल पॉइंट है, मतलब ये एक वन एंड है, ठीक है, वन एंड, एक सिरा है, और ये सेकंड एंड है, ये क्या है, सेकंड एंड, प्रथम सिरा, प्रथम सिरा, और इसको बोलते हैं द्वितीय सिरा। अब प्रथम सिरा से द्वितीय सिरे तक की जो दूरी है ना, मान लेते हैं ये फाइव वन से स्टार्ट होता है और खत्म कहाँ पे होता है, फाइव टू से पे खत्म होता है, इतना आप मान लेना, ठीक है। एंगल्स को अच्छे समझ में आना, समझ में आना चाहिए। कितने बच्चों को यहाँ तक डायग्राम क्लिक कर गया, कितने बच्चों को यहाँ तक डायग्राम क्लिक कर गया। मेरे पास एक लॉन्ग STRAIGHT WIRE है, लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टिंग है, करंट कैरिंग कंडक्टर है, मतलब धारावाही लंबा चालक तार लिया गया है, धारावाही लंबा चालक तार लिया गया जिसके एक सिरे से जो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है वो फाइव वन एंगल बनाता है, दूसरे सिरे से एंगल क्या बनाता है, फाइव टू बनाता है। तो मुझे यहाँ पे करंट एलिमेंट लूंगा, एक करंट एलिमेंट का निकालने के बाद मैं पूरे का निकाल सकता हूँ क्योंकि सबका डायरेक्शन सेम है। सबका डायरेक्शन सेम क्यों है, सबका डायरेक्शन सेम क्यों है, सबका डायरेक्शन सेम इसलिए है, सबका डायरेक्शन सेम इसलिए है क्योंकि ये लॉन्ग के साथ साथ स्ट्रेट है, लंबा के साथ साथ ऋजुरेखी है, लंबे के साथ साथ क्या है, ऋजुरेखी। और ऋजुरेखी चालक तार का वैल्यू क्या होता है, ऋजुरेखी चालक तार का वैल्यू क्या होता है, जस्ट मिनट, हाँ, ऋजुरेखी चालक तार का वैल्यू क्या होता है, हर जगह पे करंट एलिमेंट का वैल्यू सेम आता है। उम्मीद करता हूँ आपके अंदर फील आ रहा होगा। तो सबका निकालने के लिए मुझे एक स्मॉल वैल्यू का पता होना चाहिए। तो इस स्मॉल वैल्यू का जो है ना, यहाँ से जो एंगल बना रहा है ना, यहाँ से जो एंगल बना रहा है ना, उस एंगल को मैं ले लेता हूँ थीटा, याद होगा आपको, इस एंगल को ले लिया थीटा, और यहाँ पे जो ये एंगल बना रहा है इसको ले लिया अल्फा, तो ये राइट एंगल तो होगा होगा 90, ठीक है। तो मुझे थीटा का अगर वैल्यू निकालना है ना, इस थीटा का वैल्यू निकालना होगा ना, तो आपको यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा ऐसा करके, समकोण त्रिभुज, ठीक है। ये पाई बाई टू, ये थीटा और ये क्या चल रहा है, अल्फा चल रहा है ना। All angle of a triangle, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। तो ये पाई, ये इधर जाएगा तो theta plus alpha pi minus pi minus pi by two. एक काम करो अल्फा को भी भेज दो क्योंकि हमको थीटा का वैल्यू निकालना, तो माइनस अल्फा हो जाएगा थीटा, दो एक कम दो, टू पाई से पाई जाएगा तो एक पाई बचेगा, pi by two minus alpha, theta का वैल्यू ये आ गया। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक बहुत सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे जो थीटा है उसका जो एग्जैक्ट वैल्यू आएगा वो pi by two minus alpha आएगा। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है भैया, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। आ गया होगा तो सिर्फ यस करना, मैं बोल रहा हूँ ना आपको बेहतरीन तरीके से बता रहा हूँ, बढ़िया, ठीक है। तो चलिए अभी ठीक आ रहा है ना, ठीक। तो अभी देखिए यहाँ तक, हाँ ओके, तो यहाँ तक आपको उम्मीद करता हूँ बड़े अच्छे से क्लिक कर गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेजीपन मत लेना। अब इसके बाद से कंस्ट्रक्शंस आता है ना, तो आप कंस्ट्रक्शंस में ये मान के चलना, ये एक्स से स्टार्ट होता है, उसका एक एंड एक्स है और ख़त्म कहाँ पे हो रहा है, वाई हो रहा है, और यहाँ से तक की डिस्टेंस को भी अपन एक्स अज्यूम कर लेते हैं, स्मॉल एक्स, ठीक है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शंस कैसे लिखते हैं मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में बता दूंगा, दोनों को आप नोट कर लेना क्योंकि इसको बोर्ड में लिखूंगा फिर मिटाऊंगा, टाइम वेस्ट होगा आपका भी, मेरा तो, मेरा तो कम ही है पढ़ाना, टाइम वेस्ट करना थोड़ी है, ठीक है। तो आप समझ। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, माना संपर्क में, माना संपर्क में एक लंबा ऋजुरेखी चालक तार एक्स वाई लिया गया, मानव संपर्क में एक लंबा ऋजुरेखीय चालक तार एक्स वाई लिया गया है, जिसमें आई धारा एक्स से वाई की ओर बह रही है, जिसमें आई धारा एक्स से वाई की ओर बह रही है। इस, इस लंबे ऋजुरेखीय धारावाही चालक तार के अक्ष पर एक बिंदु ओ है, जिसे आर बिंदु पर, जिस अक्ष पर एक बिंदु ओ है, जिसे आर बिंदु पर, आर बिंदु पर एक प्रेक्षण बिंदु पी है, जहां पर बायो सेवर्ट के नियम की सहायता से, जहां पर बायो और सेवर्ट के नियम की सहायता से परिणामी, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। जहां पर बायो और सेवर्ट के नियम की सहायता से परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपको क्लिक कर गया होगा। ठीक, इसके बाद ठीक है, अतः बायो सेवर्ट का नियम लागू करने के लिए एक अल्पांश खंड का होना आवश्यक है। अतः बायो सेवर्ट का नियम लागू करने के लिए एक अल्पांश खंड का होना आवश्यक है। इसलिए, इसलिए ओ से एल दूरी पर तथा पी से एक्स दूरी पर एक अल्पांश खंड डीएल की कल्पना करते हैं, डीएल ले लेते हैं। ठीक है, डीएल की कल्पना करते हैं, डीएल ले लेते हैं। यहां तक आपको उम्मीद करता हूं क्लिक कर गया होगा। ठीक, यहां तक आपको लिखना ही है। ठीक है, अगर इंग्लिश वाले लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, let us consider a long straight wire X Y, let us consider a long straight wire XY, current flowing through X to Y, current flowing through the direction of X to Y. We have to determine, we have to determine field intensity at the point P from R distance of the wire. We have to determine field intensity at the point P from R distance of the wire. ठीक है, we also known as, we also known as the, we also known as Biot-Savart's law only applicable for current element. Let us consider a small current element dl placed L distance from O and X distance from P. इतना चीज आपको लिखना पड़ेगा। उम्मीद करता हूं आप आसानी से लिख सकते हैं। अब लिख सकते हैं तो आगे चलते हैं, बड़ा बड़ा बता देता हूं। ये आज इसका क्लास पूरा ये खा जाएगा। इसके बाद कल जो होगा ना, कल अपन थर्ड न्यूमेरिकल नहीं पढ़े, थर्ड कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ेंगे, कल तो संडे ना, परसों कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ेंगे, न्यूमेरिकल्स बनाएंगे इसके पूरे, मतलब जो सर्कुलर सेंटर वाला और इसका फिर आगे चल जाएगा। ठीक है, ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, हो जाएगा। तो magnetic field intensity, magnetic field intensity due to dl at point P, P बिंदु पर, P बिंदु पर dl के कारण, dl के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होता है? dB mu naught four pi I dl sine theta बट्टे में आर स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस अगर एक्स है तो ये डिस्टेंस होगा एक्स स्क्वायर। याद होगा आपको, एक्स याद रखो, याद करो, ऐसा करके हमने लिया था, ठीक है। ये जो डिस्टेंस पी था ये थीटा बन रहा था और ये क्या चल रहा था, एक्स था। याद है कि नहीं याद है बच्चों? तो यहाँ पे वो एक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्लिक कर रहा होगा, उम्मीद करता हूँ बड़े अच्छे से क्लिक कर रहा होगा और आप इंजॉय कर रहे होंगे। ठीक, यहाँ तक आ गया। अगर यहाँ तक अगर आ गया ना बच्चे, तो मुझे एक एक वैल्यूज़ निकालना है। अब आपको वैल्यूज़ निकालना आना चाहिए। तो मैं आपको बहुत आसान, देखो मैं ना इसको तीन चार तरीके से बना सकता हूँ, मेरी बात पर ध्यान पर रखना। मैं ना इस डेरिवेशन को तीन चार तरीके से बना सकता हूँ। तो तीन चार तरीके में से क्या आपको सबसे ईजी तरीका चाहिए? दो, दो ऑप्शन है आपके पास। इस डेरिवेशन को मैं तीन से चार तरीके से सॉल्व कर सकता हूं, लेकिन तीन से चार तरीके से सॉल्व करने का मतलब यह है कि दो बातें हैं। क्या आपको सबसे सरल तरीका चाहिए या ये आपके पास ऐसा तरीका हो जो आपके कंपटीशन को भी कवर करे, मतलब ओवरऑल हर चीज़ को कवर करे, न्यूमेरिकल से लेकर हर चीज़ को कवर करे और कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कर दे। पॉइंट भी नोटेड। मैं क्या कह रहा हूं कि इसको दो तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। एक तरीका तो यह है कि आप क्या कर लो, एक तरीका तो यह है कि आप क्या कर लो कि सिंपल तरीके से सॉल्व कर लो, बोर्ड एकदम पास, रट लो और पास हो जाओ, रट लो और पास हो जाओ। या एक तरीका यह है कि उसको अगर पढ़ लिया ना तो हर जगह पे लाइफ झिंगा लाला, मतलब आपका कंपटीशन भी कवर होगा, कंपटीशन के साथ साथ क्या कवर होगा, आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो तरीका कौन सा चाहेंगे? मैं जानता हूं कि 99% बच्चे यही बोलेंगे सर तरीका वो बताओ जो बेस्ट हो, जो हर जगह पे काम आए, है ना। तो मैं उसी तरीके को आगे फोकस कर रहा हूं। तो डोंट टू बी माइंड, देखो कॉन्सेप्ट वाला, ठीक है, तो वही मैं बोला ना, ठीक है, चलो उसी को ही अपन कर रहे हैं। तो देखिए ध्यान से समझ लेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को हमको भी डिस्कस करना है कि किन किन चीज़ों को हम ले रहे हैं और किस तरीके से ले रहे हैं। अब अगर साइन थीटा की अगर बात करूंगा ना, तो एग्जैक्ट यहाँ पे ना आप एक, एक काम करना, इसको फाइव मान लेना। अच्छा थीटा तो ही है ना, थीटा का वैल्यू हमको पता है, थीटा का वैल्यू हमको एक एक जो वैल्यू पता है उसको लिखते चल जाएंगे। थीटा का वैल्यू पता है pi by two minus alpha, रख लिए। अब यहाँ पे ना अच्छा सा मैं ट्रायंगल बना रहा हूँ, अच्छे से ध्यान से समझना, राइट एंगल ट्रायंगल, ये, ये यहाँ पे बना रहा अल्फा, ये यहाँ से तक का डिस्टेंस आर है, यहाँ से तक का डिस्टेंस एल है और ये डिस्टेंस एक्स है। मुझे ना आंसर एक्स के फॉर्म में नहीं लाना है, आर के फॉर्म में लाना, क्योंकि एक्सिस से आर डिस्टेंस पे बोला, एक्सिस से आर डिस्टेंस पे, ये एक्स डिस्टेंस पे वैल्यूज नहीं लाना है। तो आर डिस्टेंस के फॉर्म में लाने के लिए मुझे एक्स को आर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे यूज करना पड़ेगा कॉस थीटा, क्योंकि ये बेस है, ये क्या है, ये बेस है, और ये हाइपो परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेनियस है, मतलब ये आधार है और ये लंब है और ये कर्ण है। तो मुझे अगर इसको लेना तो मुझे कॉस लेना पड़ेगा। कॉस क्या लेना पड़ेगा? Alpha. Cos alpha is equal to क्या होता है? Cos alpha is equal to क्या होता है? Base by hypotenuse. बेस का मतलब आधार बटे कर्ण। आधार कितना चल रहा है? आर। कर्ण कितना चल रहा है? कर्ण कितना चल रहा है? एक्स। तो एक्स का वैल्यू निकालूंगा तो कॉस इसके नीचे चला जाएगा, तो आर कॉस अल्फा, या इस तरीके से भी लिख सकता हूं एक्स कॉस ऊपर चला जाएगा तो आर सेक अल्फा। कॉस का उल्टा क्या होता है? सेक। उम्मीद करता हूं बहुत सारे बच्चों को क्लिक कर गया होगा। मैं देखो, मैं बस डायग्राम देख रहा हूं, जो जो चाहिए लाके रख रहा हूं। थीटा चाहिए था, पता चल गया। एक्स नहीं चाहिए, किसके फॉर्म में चाहिए? आर के फॉर्म में चाहिए, तो आर के फॉर्म में चाहिए तो आर को लेना पड़ेगा, तो आर बेस है तो बेस कौन देता? कॉस देता। कॉस को उठा लिया, ले लिया। अब क्या बचा? डीएल। अब क्या बचा? डीएल। डीएल के लिए तो क्या निकालूंगा? डीएल तो एल दिया है, डीएल कैसे निकालूंगा? तो उसके लिए भी तरीका, बात को समझे एक एक चीज को। मैंने अभी इसको निकाल लिया, मैंने इसको निकाल लिया, मैंने इसको निकाल लिया, तो बचा क्या? डीएल। अब डीएल के लिए मैं क्या करूंगा? और याद रखना करंट आई तो सब में कॉन्स्टेंटली फ्लो हो रहा है ना, करंट वेरी करने वाला अगले क्लास में पढ़ेंगे। तो अगेन यहां पे लेंगे हम, अगेन फ्रॉम ट्रायंगल या राइट एंगल, समकोण त्रिभुज से, समकोण त्रिभुज से, समकोण त्रिभुज की अगर बात करूं तो मैं यहाँ पे लूंगा टेन अल्फा, रीजन समझ में आ जाएगा। Tan is equal to perpendicular by base होता है, लंब बटे आधार होता है। अगर ये है तो लंब कितना होगा? एल, आधार कितना होगा? आर, तो एल इज इक्वल टू कितना होगा? Are tan alpha, R tan alpha. यहां तक अगर आ गया होगा बच्चे तो यस कह देना, यहां तक अगर आ गया होगा तो बच्चे यस कह देना, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैं नहीं चाहता कि आप रटें इस चीज़ों को, कॉन्सेप्चुअली इसको सॉल्व करें, अच्छे सॉल्व करें, एक एक पॉइंट को समझे, ठीक है, ठीक है, हो रहा है, ठीक है, हो रहा है, ठीक है, बहुत इजी है यार, बायो वाले बच्चे भी हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखो मुझे एल नहीं चाहिए भैया, मुझे डीएल चाहिए। मुझे, मैंने क्या निकाला? मैंने एल निकाला है, मैंने क्या निकाला? एल, लेकिन मुझे क्या चाहिए? डीएल। तो डीएल लाने के लिए मुझे इसका डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। तो डिफरेंशिएट किसके रेस्पेक्ट में करूँ? आर। आर तो एक कांस्टेंट डिस्टेंस है, लेकिन अल्फा, अल्फा वेरी कर रहा है, अल्फा क्या कर रहा है? चेंज कर रहा है, अल्फा क्या कर रहा है? चेंज कर रहा है। फाइव था फिर कम करते करते क्या और अल्फा चेंज कर रहा है, तो अल्फा एक वेरिएबल एंगल है। अल्फा क्या है? एक वेरिएबल एंगल, एक परिवर्तित कोण है। जब एक परिवर्तित कोण होगा तो मैं उसी के सापेक्ष यहाँ पे अवकलन करूंगा, D by D alpha L D by D alpha. Confuse नहीं होना, मैं आपको सब चीजें बता रहा हूँ। यहाँ पे होगा टेन अल्फा। जब इसका अवकलन करेंगे तो ये भी एक वेरिएबल है, तो क्या होगा? D L by D alpha, R constant है, बाहर आ गया। डिफरेंशिएशन किसका करेंगे? से टेन अल्फा का। टेन अल्फा का होता है सेक स्क्वायर alpha, sec square alpha, ये इधर चला जाएगा तो डी एल का जो फाइनल वैल्यू आया है वो कितना आ रहा है, R sec square alpha, R sec square alpha साथ में डी अल्फा, ये इसका वैल्यू आ गया। तो मैंने किसका किसका वैल्यू निकाल, तीनों का वैल्यू निकाल दिया। अब तीनों का वैल्यू ही तक आपको मेहनत करना है, अब तीनों का वैल्यू ला के रख देना, सॉल्व कर देना, खत्म। ठीक है, मैं आपको चांस दे रहा हूँ, समझने का मौका दे रहा हूँ। मैं आज आपको एक मिनट में साइड हट के लिखने वाला फंडा आज अप्लाई नहीं कर रहे हैं, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ कि भैया देख लो, जहाँ डाउट लगे पूछ लो, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो यस कर दो, ठीक है, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो यस कर दो। कुछ भी बहुत बड़ा रॉकेट साइंस की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सिंपल सा फंडे की बात कर रहा हूँ। थीटा चाहिए था, मैंने निकाल लिया थीटा, मुझे एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं आर के रिस्पेक्ट में चाहिए था, मैंने आर के रिस्पेक्ट में एक्स का वैल्यू निकाल के आर के रिस्पेक्ट में रख दिया। अब मेरा डीएल हटा अटक रहा है क्योंकि डीएल एक स्मॉलेस्ट वैल्यू था, तो मैंने होल वैल्यू निकाला, पूरा वैल्यू निकाला किसके फॉर्म में, टेन के फॉर्म में, तो मेरा एल का वैल्यू आया, लेकिन एल को डीएल में चेंज करने के लिए मुझे डिफ्रेंशिएट करना था, तो डिफ्रेंशिएट करने के लिए मुझे एक ऐसा वैल्यू चेंज चूज करना था जो चेंज हो रहा हो, वेरिएबल हो, तो आर तो वेरिएबल नहीं, आर तो कांस्टेंट है क्योंकि डिस्टेंस है। तो चमन समझ में आया कि एंगल जो होता है ना वो चेंज हो रहा है, तो एंगल के बेसिस पर मैंने इसका डिफरेंशिएट कर दिया, यहाँ तक आ गया। कितने बच्चों को 100% क्लिक कर गया से यस, कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको 101% क्लिक कर गया यस। रुकना नहीं है, थमना नहीं है, चलते चले जाना है, रुकना नहीं है, थमना नहीं है, चलते चले जाना है। वैल्यूज को पुट कर दो इन दिस इक्वेशंस, ठीक है, इन सारे वैल्यूज को इसमें पुट करना, तो मैं मिटा दे रहा हूँ इसको, ठीक है। अब यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक में मान को रखने पर, समीकरण एक में मान को रखने पर, समीकरण एक में मानों को रखने पर, putting the all value in equation number one. चलो dB mu naught upon four pi, कुछ नहीं करना है, करंट वेरी नहीं करना है। The value of dL, the value of dL R sec square alpha साथ में d alpha, sine theta, sine तो रहने दो, लेकिन थीटा का वैल्यू पता है pi by two minus alpha, x square, x का वैल्यू पता है आर सेक अल्फा का होल स्क्वायर। चलिए हो गया, अब खत्म, हमने एक स्मॉलेस्ट का निकाल लिया।
हमने एक स्मॉलेस्ट वैल्यू का निकाल लिया। अगर d V mu naught upon four pi I, ये क्या हो रहा, R sec square alpha d alpha sine 90 minus theta, ध्यान पे समझेंगे यहाँ पे, साइन पाई बाई टू का मतलब 90 ना, अल्फा क्या होता है कॉस अल्फा। तो इस पूरे के जगह पे, इस पूरे के जगह पे, यहाँ पे इस पूरे के जगह पे मैं क्या ला के रख दूंगा, कॉस अल्फा। तो क्या ला के रख दिया यहाँ पे मैंने, कॉस अल्फा। जब स्क्वायर सेपरेशन करूंगा तो ये आर स्क्वायर होगा और सेक का क्या होगा, सेक स्क्वायर अल्फा होगा। सेक ने सेक को उड़ा दिया, आर ने एक आर को उड़ा दिया, तो finally we get mu naught upon four pi I, और यहाँ पे क्या बचा, कॉस अल्फा डी अल्फा और नीचे बचा आर। ये निकल गया intensity of electric field due to smallest part. हमने क्या निकाल दिया, एक अल्पांश खंड के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता हमने निकाल लिया। तो क्या मुझे पूरे स्ट्रेट वायर का निकला कि सिर्फ अल्पांश खंड का निकला? तो डी अल्फा डी वी ए मतलब स्मॉल है, डी वी ए मतलब क्या, स्मॉल है। क्या मैंने पूरे का निकाला? नहीं नहीं, मैंने एक स्मॉल पार्ट का निकाला है, मैंने एक स्मॉल पार्ट का निकाला है, मैंने एक स्मॉल पार्ट का निकाला है। कितना निकाला है स्मॉल पार्ट का? मैंने स्मॉल पार्ट का मैंने निकाला है mu naught four pi I cos alpha d alpha by R. मैंने एक स्मॉल पार्ट का निकाला, पूरे पार्ट का नहीं निकाला है। क्या पूरे पार्ट का निकाला जा सकता है इस तरीके से? यस, निकाला जा सकता। आप क्या करो, एक्स से वाई तक जो एंगल बन रहा है ना, एंगल के बेस पे निकाल लो, ठीक है ना। क्लिक कर गया ना। अब हम क्या निकालेंगे, हाँ, अब इंटीग्रेशन, वेरी गुड। अब क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करके निकाल लेंगे, खत्म। चलो अब मैं निकालता हूँ नेट इंटेंसिटी। मैं उम्मीद करता हूँ बहुत सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से आ रहा होगा। मैं उम्मीद करता हूँ बहुत सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से आ रहा होगा, ठीक है। अब इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ क्योंकि अनवांटेड जगह ले रहा है ये। तो अब क्या लिखा है कि then the net magnetic field due to whole wire, then the net magnetic field due to whole wire या कंडक्टर, ठीक है, संपूर्ण चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, संपूर्ण चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता, तो क्या होगा, बी कहां से कहां तक जोड़ना हमको, एक्स से वाई तक जोड़ना है, ठीक। तो हम देख रहे हैं कि जो जोड़ने वाला वो एंगल के फॉर्म में है, तो हम बता दिए कि ठीक है भैया एंगल लेना तो ले लो, ये फाइव वन से स्टार्ट हो रहा है, फाइव वन से स्टार्ट हो रहा है, फाइव टू तक जा रहा है, लेकिन बीच में वेरियर है इसलिए माइनस से कहाँ तक चल रहा है, प्लस। कहने का मतलब हम खड़े यहाँ पे हैं, नीचे देख रहे हैं, हम खड़े यहाँ पे हैं, नीचे देख रहे हैं, नीचे जब देखेंगे तो माइनस फाइव से फाइव वन से plus five two, minus five one से बीच में है प्लस फाइव टू। बात समझ में आ रहा ना? आप पढ़े होंगे एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, डिक्लिनेशन वगैरह वगैरह पढ़े होंगे तो आपको माइनस प्लस का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। क्या डीवी का वैल्यू पता है? यस पता है। क्या पता है? Mu naught upon four pi I cos alpha R साथ में होगा डी अल्फा, ठीक। अब कांस्टेंट्स क्या है इसमें? देखो भैया ये तो कांस्टेंट है, ten to zero minus seven होता है इसका वैल्यू। यार करंट तो आई जो है वो कांस्टेंट फ्लो हो रहा है, नियत है। आर क्या है, निश्चित दूरी पर निकाल रहे हैं। चलो तो बचा कितना, कॉस अल्फा। तो यहाँ से माइनस फाइव वन, यहाँ प्लस फाइव टू, और यहाँ पे होगा कॉस अल्फा, साथ में होगा डी अल्फा, ठीक। मैं इसी को थोड़ा आगे यहीं पे कैरी ऑन कर लेता हूँ। B is equal to mu naught upon four pi I by R. जब इसको सॉल्व करोगे ना, कॉस का करते हैं तो साइन आता है, क्या आता है, साइन अल्फा। तो कहाँ से, माइनस फाइव वन से प्लस फाइव टू। इसको डेफिनेट इंटीग्रेशन बोलते हैं बच्चा लोग, आप इलेवेंथ बेसिक में पढ़े होंगे। Mu naught upon four pi I by R, यहाँ पे होगा sine phi two minus sine minus phi one, ठीक है। साइन की एक खासियत है कि साइन जो है ना माइनस को काउंट करता है, तो ये जो माइनस इधर है ना, इधर जो माइनस है वो बाहर आ जाएगा, माइनस साइन फाइव वन हो जाएगा। तो B is equal to mu naught upon four pi I by R, ये क्या होगा, sine phi two minus minus क्या हो जाएगा, प्लस साइन फाइव वन। या और व्यवस्थित करके लिखना है तो उसको ऐसे लिख सकते हो, B is equal to mu naught upon four pi, four pi I by R sine phi one plus sine phi two, खत्म। यही था इसके लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ट्वेल्थ नहीं है। देखो इंटीग्रेशन में क्या करते हैं, ये कांस्टेंट है क्योंकि इसका वैल्यू होता है ten to the power minus seven, ये एक निश्चित मान है, जिसका निश्चित मान होता है वो बाहर आ जाता है। करंट जो है वो एक फिक्स करंट फ्लो रहा है, ये कांस्टेंट है।
एक फिक्स डिस्टेंस में निकाल रहे हैं, ये कांस्टेंट है, लेकिन एंगल वेरी कर रहा है। देखो फाइव वन से फाइव टू के बीच में एंगल चेंज होते जा, चला जा रहा है, तो ये कांस्टेंट नहीं है, ये दोनों कांस्टेंट नहीं है, मतलब वो वेरिएबल्स हैं। तो जो कांस्टेंट उसको बाहर निकालते हैं, वेरिएबल्स को अंदर रख देते हैं। अंदर रखने के बाद cos alpha d alpha, cos alpha का जब करेंगे तो क्या होगा, साइन अल्फा होता है। कॉस अल्फा का जो इंटीग्रेशन होता है ना बच्चे, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, integration cos alpha d alpha, तो ये होता है साइन अल्फा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखूंगा, साइन अल्फा लिख लिया। अब फाइव टू लिखूंगा, फिर माइनस फाइव टू, ये डेफिनेट इंटीग्रेशन का फंडा है। एक बार अपर लिमिट, एक बार लोअर लिमिट, एक बार उच्च सीमा, एक बार निम्न सीमा, इनको ला के रखते हैं। तो उच्च सीमा को जब ला के रखूंगा तो फाइव टू हो जाएगा माइनस, फिर निम्न सीमा को ला के रखूंगा माइनस फाइव वन, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो फाइनल मुझे यहाँ तक मिल गया। इस फार्मूले को रट लें, इस फार्मूले को रट लें। अब जो बता रहा हूँ इससे कुछ कंडीशंस हैं, अब उस कंडीशंस को ध्यान पे रखेंगे। कंडीशंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जब भी ये बोर्ड में आएगा तो कंडीशन वगैरह एवरीथिंग आपसे पूछेगा, और मैं उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे से इसको बना लेंगे। चलिए चलते हैं, ये यहाँ तक आ गया, ठीक है। इसका फार्मूला हम यहाँ पे नोट करके छोड़ देते हैं ताकि आपको भी याद रहे। मुझे तो याद है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको याद रहे और आप चीज़ों को समझते हुए चले जाएँ। ठीक, आप चीज़ों को समझते हुए चले जाएं। ठीक, अब देखें conditions. First, if wire और कंडक्टर आर इनफाइनाइटली लॉन्ग, यदि चालक तार अनंत लंबा हो, अनंत लंबा हो। अब सोचो तार बहुत लंबा है तो पी पॉइंट ये यहाँ पे हो जाएगा, पी पॉइंट, बात को समझ लो। तार बहुत लंबा है, ये जैसे जैसे लंबा होता जाएगा ये उसके सामने छोटा दिखता चल जाएगा, बात को समझना। इसलिए इसको बहुत लंबा कर दिया हूँ और इसको बहुत छोटा कर दिया हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आ रहा होगा, उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आ रहा होगा। अगर ये बहुत लंबा है और ये बहुत छोटा है तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा ना, ऐसा करके तो गौर से देखोगे तो ये एंगल कितना बना रहा है, गौर से देखोगे ना, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, ये ऐसा है और ये लगभग लगभग ऐसा आ रहा है, लगभग लगभग क्या हो रहा है, ऐसे ही आ रहा है। तो ये जो एंगल है ना, ये एंगल और ये एंगल अनंत लंबा रहेगा ना, तो ये लगभग नब्बे नब्बे बन रहा है, लगभग क्या बन रहा है, नब्बे नब्बे बन रहा है। आप करके देखना, ये जो दिख रहा है ना यहाँ पे, ये 90 90 के आसपास दिखाई दे रहा है, क्योंकि तार बहुत लंबा, तार अगर बहुत लंबा होगा, तार अगर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आर तो उतना ही रहेगा, आर तो कांस्टेंट लिया गया, ठीक है। अब अगर ये छोटा होता चल जाएगा तो आर का वैल्यू यहाँ पे चेंज होता चल जाएगा, लेकिन इसको अगर खींच दूंगा बहुत लंबा तो ये बढ़ते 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 कितना हो जाएगा 90, और ये बढ़ते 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 ये भी 90, तो लगभग 90 हो जाएगा। तो फाइव वन का वैल्यू भी कितना होगा 90, और फाइव टू का वैल्यू भी क्या होगा 90। फॉर्मूला क्या था, B is equal to mu naught upon four pi I by R sine 90 plus sine 90। Sine 90 का वैल्यू बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं 1 होता है, तो B is equal to mu naught upon four pi I R sine 90 का वैल्यू होगा 1 प्लस 1, तो फाइनली हमको क्या मिला mu naught upon four pi one one two two I by क्या हो गया आर। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको क्लिक करेगा होगा फर्स्ट कंडीशंस। उम्मीद करता हूं सारे बच्चों को फर्स्ट कंडीशंस जो है लगभग क्लियर हो गए, लगभग क्या 100% क्लियर होगा यार, क्लियर ना होने वाली कोई बात ही नहीं है। फिजिक्स तो अब घर की खेती बन गई है ना, फिजिक्स तो अब आपको आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा बताएं। सेकंड कंडीशन पढ़ते हैं, सेकंड कंडीशंस इसको आप नोट कर लेना, नोट करने के लिए मैंने जगह छोड़ दिया था, अब आप इसको आराम से जब भी चाहे तब नोट कर लेना। Second conditions, second conditions, if P point, if P point lies on one end of one end, if P point lies on one end of the wire, जब P बिंदु चालक तार के एक सिरे पर हो, चालक तार के एक सिरे पर हो, मतलब ऐसे P point ना यहां पे, ठीक है, लंबा STRAIGHT WIRE है, ये उसके वन एंड पे, एक सिरे पे है, ये उसका फर्स्ट एंड है, मैं इंग्लिश इसमें लिख दे रहा हूँ फर्स्ट एंड, और ये इसका क्या चल रहा है सेकेंड एंड, सेकेंड एंड। चलो बताओ फाइव वन फाइव टू का वैल्यू कितना आएगा, इधर तो आगे जा ही नहीं रहे, तो फाइव वन का वैल्यू हो गया जीरो। नहीं समझ में आया यार, एंगल कैसे बनाता, ऐसे बनाता है ना, यहां से और यहां से, वो आगे जा ही नहीं रहा है, इसके आगे तो फाइव तार ही नहीं है, तो फाइव वन कहाँ बनेगा भैया, हवा में थोड़ी बनाएगा। तो फाइव वन का वैल्यू क्या हो गया, जीरो। फाइव वन का वैल्यू क्या हो गया, जीरो। लेकिन फाइव टू जो है वो लगभग कितना बना दे रहा है, नब्बे, और इधर तो फाइव वन है ही नहीं ना यहाँ पे कुछ, तो इसीलिए किसका वैल्यू क्या हो गया, जीरो। आगे तार नहीं है, तार यहीं पे खत्म हो गया, तार रहेगा तभी तो आगे वो एंगल बनाएगा ना भाई। नहीं समझ में आया क्या, यस कर कन्वे करें, समझ में आया कि नहीं आया, यस कर कन्वे करें। यार वो आगे फाइव कैसे जाएगा, आगे तार ही नहीं है तो कहाँ जाएगा वो, तार ही नहीं है तो कहाँ जाएगा, समझ में आया ना। इसलिए फाइव वन का वैल्यू हो गया जीरो, लेकिन फाइव टू वही पुराने वाले केस के अनुसार फाइव टू का वैल्यू नाइन्टी, लगभग नाइन्टी। तो फार्मूला फिर से mu naught four pi I by R sine ninety plus sine zero. मैं इसको ना कॉस का भी एक फार्मूला बताऊंगा इसमें, जिस दिन न्यूमेरिकल पढ़ेंगे उस दिन बताऊंगा। कॉस का भी इसका एक फार्मूला होता है, बहुत कम लोग जानते हैं इस चीज़ को, लेकिन मैं आपको पूरी चीज़ें बताऊंगा कॉस का फार्मूला क्या होता है। जिस दिन न्यूमेरिकल पढ़ेंगे उस दिन आप इस चीज़ को पढ़ेंगे। ये हो गया I R, ठीक है। ये वन एंड पे, ये क्या आ गया, वन एंड पे। उम्मीद करता हूँ दोनों कंडीशंस आपको अच्छे से क्लिक कर गया होगा। उम्मीद करता हूँ दोनों ही एंड, दोनों ही चीज़ें आपको क्लिक, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ दोनों ही कंडीशंस आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम ना थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को चेंज करके पढ़ते हैं। सुने, थर्ड केस, थर्ड केस में हम ये पढ़ रहे हैं कि ये फिनिट लेंथ का है और जो पी पॉइंट है इसके बाइसेक्टर्स में, मतलब देख लें अच्छे से देख लें, फिर नोट करना है, डायग्राम इसको भी बनाना है भैया, इसी से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, क्योंकि अभी तो समझ में आ गया। खैर तो वीडियो तो आपके पास है। देखो ऑनलाइन ना कोर्स लेने का सबसे बड़ा फायदा ये है ना कि वीडियो आपके पास है, जब चाहे तब आप रिवीजन कर सकते हैं, जब चाहे तब आपको रिवीजन कर सकते हैं, पूरा वही चीज़ फील आएगा, ठीक। तो देखें क्या करना है। Condition third, condition third, if wire having finite length, having finite length L and P placed, placed at bisector of the wire, यदि चालक तार की लंबाई, तार की लंबाई निश्चित है, निश्चित है एल तथा निश्चित है तथा यदि चालक तार की लंबाई निश्चित है एल तथा पी बिंदु, पी बिंदु उसके किस पे, बाइसेक्टर का मतलब, मध्य बिंदु पर स्थित है, मध्य बिंदु के अक्ष पर, मध्य बिंदु के अक्ष पर है। ठीक है, कहने का मतलब फिनिट लेंथ का मतलब ये होता है, ये x है, ये y है, ये कंप्लीट लेंथ क्या बोला L है। बाइसेक्टर का मतलब होता है यहाँ से यहाँ तक का लेंथ L बाई टू, यहाँ से यहाँ तक का length L by two, this distance are R, यहाँ पे बन रहा फाइव वन और यहाँ पे बन रहा फाइव टू, और ये जो डिस्टेंस है वो आर है। उम्मीद करता हूँ क्लिक कर रहा होगा, उम्मीद करता हूँ क्लिक कर रहा होगा। अच्छे से देख लें एक सेकेंड के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक क्लिक कर गया होगा। तो इसके बाद मुझे फार्मूले में लाके रखना है, तो अकॉर्डिंग टू फार्मूला समझ में आया, कौन कॉन्सेप्ट समझ में आया, सेकंड कंडीशन समझ में आया कि नहीं आया ये बता दें, सेकंड कंडीशन समझ में आया कि नहीं आया ये बता दें, बस आ गया ना। चलो तो टाइम बचा, बहुत टाइम है अभी यार, चलो यहाँ तक हो गया ना। तो अकॉर्डिंग टू फार्मूला, सूत्र के अनुसार B is equal to mu naught upon four pi I by R sine phi one plus sine phi two. Phi one का वैल्यू जहां sine phi one, sine phi one मतलब परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, लंब बटे कर्ण। अब इस ट्रायंगल में ये एल हो गया, ये आर हो गया, ये आधार हो गया, ये लंब हो गया, तो कर्ण कितना होगा, R square plus L square by four. उम्मीद करता हूँ क्लिक किया होगा। पाइथागोरस थ्योरम लगाया बच्चे, क्या लगाया हूँ मैं, पाइथागोरस थ्योरम। तो इसके लिए भी तो वही होगा ना, एल बाई टू आर, तो इसके लिए भी क्या होगा, R square L square by four. Pythagoras theorem तो आता ही है ना, वही आप बिल्कुल समझा रहा हूँ भाई, अभी समझ में आएगा। देखो तो परपेंडिकुलर क्या है, एल बाई टू, हाइपोटेनियस क्या है, R square plus L square by four. उस डायग्राम का भी यूज नहीं है, उसको मिटा दे रहा हूं ताकि मेरे पास स्पेस बच जाए।
रॉकेट साइंस नहीं है यार, बहुत सिंपल सी चीजें हैं यार। तो साइन फाई टू का अगर वैल्यू निकालता हूं, साइन फाई टू का अगर वैल्यू निकालता हूं, साइन फाई टू का अगर वैल्यू निकालूंगा तो क्या निकलेगा, साइन फाई टू, इसके लिए भी परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनियस, तो इसके लिए भी परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, लंब एल बाई टू, हाइपोटेनियस कितना हो जाएगा, R square plus L square by four. Sine phi one phi two का वैल्यू ला के रख दूं तो B is equal to mu naught upon four pi I by R, sine phi one L by two R square L square by four plus ये भी L by two R square L square by four. एक ही चीज़ दो बार दिखा, पहले समझा देता हूँ फिर मैं आपको फिर से रिकैप दे दूंगा। I R एक ही चीज़ दो बार तो टू लिखूंगा, एल बाई टू लिखेंगे, R square L square by four, two ने टू को मार डाला तो B is equal to finally we get L R square L square by four. अब बताओ बच्चे कितने बच्चों को समझ में नहीं आया, अब बताओ कितने बच्चों को ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, बताओ। देखो कितने बच्चों को समझ में नहीं आया, कुछ नहीं था यार, अपने को फिनिट लेंथ दिया, फिनिट का मतलब निश्चित, इन्फिनिट का मतलब अनंत जिसका कोई अंत नहीं, और फिनिट का मतलब क्या होता है, निश्चित लंबाई। एक निश्चित लंबाई का तार दिया था, मतलब एक फिक्स लेंथ का एल दे दिया था, उसके बाइसेक्टर मतलब बीच से गुजरने वाला एक बिंदु था, वहीं पे क्या दिया, इसका ऑब्जर्वेशन पॉइंट है। तो इस पॉइंट पे अगर निकालना है तो मैं क्या करूंगा, टोटल लेंथ अगर एल है तो ये होगा एल बाई टू, ये दिया है आर, तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा R square plus L by two. ये कैसे आया, पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, the square of, uh, perpendicular plus square of base, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग का योग, याद है कि नहीं याद है, यस करें। अब इसका वैल्यू यहाँ रखें और जैसे उसको लिए इसके यहाँ पे लिखे, क्योंकि दोनों का मेजरमेंट तो सेम था, ठीक। अब मुझे sine five one five two चाहिए था तो ला के रख दिया, सिंपल तो किए हैं। बताओ कितने बच्चों को, तो उम्मीद करता हूँ थर्ड कंडीशन आपको समझ में आ गया होगा। ये चैप्टर, ये टॉपिक ना इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखना। अगर इस चैप्टर में से कोई अगर पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक निकालूंगा तो उसमें से ये होगा, तो ये हो गया यहाँ पे। चलो अब हम ना एक फोर्थ कंडीशंस पढ़ते हैं। टोटल पांच कंडीशंस बता रहा हूँ मैं, मैं आपको ना कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, लेकिन इसके न्यूमेरिकल्स अपन एकेडमिक वाले करेंगे और जो बच्चे कंपटीशन वाले हैं वो कंपटीशन लेवल के करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं अभी इस साल अभी जो चल रहा है ना जेईई मेंस का एग्जाम, उसमें भी क्वेश्चन दिखा सकता हूँ जो इसमें से पूछा हुआ है। जेईई मेंस है ना, neet का एग्जाम तो होने वाला है।
ठीक, तो देखें कंडीशन नंबर फोर था क्या? नहीं, फोर्थ अब बताने वाला। If P point point lies on the axis of the wire, axis of the wire और कंडक्टर, जब P बिंदु, P बिंदु कहां पर हो, उस अक्ष पर हो, तार के अक्ष पर स्थित हो। मतलब अभी तक ये लंबा वायर था, ठीक है, P पॉइंट कहाँ हुआ करता था, यहां हुआ करता था। अब इस P पॉइंट को उस चालक तार में ही लाके रख दिए, उस चालक तार में ही उठा के लाके रख दिए, इसको यहीं पे लाके रख दिया, अब यहीं के अंदर ही आ गया वो। तो बताओ अब यहां था, सोचो थोड़ा सा, यहां था तब फाइव वन था, यहां था तब फाइव टू था। जब इसको अंदर ढकेल दोगे, P को अंदर ढकेल दोगे, imaginations, everything is depending on your imaginations, physics completely depending on your imaginations. Physics जो है वो आप कैसा इमेज करते हैं, चीज़ों को किस तरीके से देखते हैं, इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। कई लोगों को अगर बुलाओगे, दस लोगों को, यार पंखा घूम रहा है, देखो सबके सब देखेंगे हाँ पंखा घूम रहा है, लेकिन उनमें से एक इंसान ऐसा होगा पंखा घूम रहा है, जरूर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक काम कर रहा होगा, अंदर अंदर टॉर्क जनरेट कर रहा होगा, टॉर्क जनरेट करने के कारण वो तीन रूल्स को फॉलो कर रहा होगा, फॉलो करने के कारण एक पर्टिकुलर एक्सिस में घूम रहा होगा। नजरिया, सबका नजरिया अलग अलग होता है चीज़ों को देखने का, ठीक है। तो इमेजिनेशन पे डिपेंड है, ठीक है, इमेजिनेशन पे डिपेंड है। एक सोच सकते हैं, इसको धक्का मार के जब इधर लाऊंगा ना, ये एकदम फैल जाएगा, ये भी फैल जाएगा और एक स्ट्रेट लाइन बना देगा। जब वो स्ट्रेट लाइन बना देगा, इसका मतलब फाइव वन का वैल्यू भी कितना होगा वन एट्टी, और फाइव टू का वैल्यू भी कितना होगा वन एट्टी। मतलब पाई रेडियन, पाई का मतलब ही क्या होता है, पाई रेडियन वन एट्टी डिग्री के बराबर होता है ना, ये रेडियन और ये क्या होता है डिग्री। तो उस कंडीशंस में अगर ला के रखता हूं तो mu naught upon four pi, four pi I by R, और यहां पे क्या होगा साइन 180 प्लस साइन 180, और साइन 180 का वैल्यू बचपन से पढ़ रहे हैं भाई जीरो, तो B is equal to mu naught upon four pi I by R, zero plus zero two zero है ना, कंप्लीट जीरो यार, जीरो से मल्टीप्लाई, मतलब ये तो हम उस दिन ही बना लिए थे जब जिस दिन बायो सेवर्ट्स लॉ पढ़े थे यार। अक्ष पे जो होता है चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता शून्य होता है, जैसे जैसे दूर जाएंगे तो चुंबकीय क्षेत्र बनता जाएगा और धीरे धीरे कम होता जाएगा। बात समझ में आ गया होगा। समझ क्या ठीक है, समाप्त हो जाएगा वो पी, ठीक है। अब condition number fifth, condition number fifth, यार ग्राफ बना रहे हैं, आरबी ग्राफ बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, आरबी ग्राफ। डिस्टेंस के साथ बी में क्या चेंजेस आ रहा है, डिस्टेंस के साथ बी में क्या चेंजेस आ रहा है, ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट। ये आर का डायरेक्शन को डिफाइन करता है, किसके डायरेक्शन को, आर को, ये बी को डिफाइन कर रहा है। तो याद रखना नेगेटिवली अगर बढ़ते जाते हैं ना तो इंटेंसिटी बढ़ता जाता है, ठीक है, और कर्व में बढ़ेगा क्योंकि फार्मूला आपको पता होगा, फार्मूला ये था ना, B is equal to mu naught upon four pi I by R sine phi one plus sine phi two, ठीक है। ये बढ़ रहा है तो ये घटेगा, लेकिन माइनस में चल रहा है ना, तो माइनस में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे तो बी का वैल्यू बढ़ता जाएगा। इस ग्राफ को अच्छे से ध्यान पे रखें, समझ लें, ठीक है। उस डायग्राम को समझें, इस डायग्राम को समझें। जब ये पास आ रहा था, जब ये पास आ रहा था, पास आ रहा था, तो MAGNETIC FIELD का वैल्यू क्या होगा, बढ़ता जाएगा। नेगेटिवली पास आ रहे हैं, मतलब नेगेटिवली पास आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एंगल फाई था, याद रखें, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या होगा, बढ़ रहा है, लेकिन एक सर्टेन डिस्टेंस के बाद जब आप क्या करोगे, प्लस से ऊपर जाना चालू करोगे ना, तब इसका वैल्यू फिर से कम होगा। कर्व में क्यों बन रहा है, क्योंकि B is inversely proportional to R. B क्या कर रहा है, सिंपल, मैं आपको दो तरीका समझाता हूं, ध्यान से समझना जिनको समझ में नहीं आया। बी समानुपाती माइनस आर, बी समानुपाती प्लस आर. इधर रहूंगा तो आर जो मिलेगा मुझे माइनस मिलेगा, इधर चलूंगा तो आर मुझे प्लस मिलेगा। बात को समझे, माइनस में बढ़ रहा है, माइनस में ये बढ़ रहा है, मतलब ये कम ही हो रहा है। बात को समझ लेंगे, माइनस में ये बढ़ रहा है मतलब ये कम ही हो रहा है, जब ये कम होगा तो ये बढ़ेगा। बात समझ में आ रहा है? किसी भी चीज के सामने अगर माइनस लग गया तो जितना बड़ा होगा वो उतना ही कम होता जाएगा। कितने लोग कोई बात क्लिक करके यस कर दें बस। देखो माइनस में लेफ्ट साइड ले रहा हूं, माइनस में ले रहा हूं, माइनस में ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ये घट ही रहा है, क्योंकि मान अगर आर बढ़ रहा, आर बढ़ रहा है लेकिन माइनस लगा दें तो वास्तव में आर बढ़ नहीं रहा, आर क्या हो रहा है, घट रहा है। जब आर घट रहा है तो बी क्या होगा, बढ़ेगा, सभी व्युत्क्रमानुपाती है, इसीलिए क्या होगा, कर्व। बस अब इसमें चल रहे हैं प्लस में, अब यहां से प्लस हो गए, अब ये बढ़ेगा तो ये घटेगा ना, तो इसलिए वो बढ़ रहा है इसलिए घट रहा है। और कर्व ऐसा क्यों बन रहा है, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती में क्या होता है, कर्व बनता है। इस चीजों को हम पढ़ने पढ़ चुके हैं, नहीं पढ़े तो इलेवेंथ थ्योरी में, इलेवेंथ अभी ग्राफ थ्योरी स्टार्ट होने वाला, जरूर अटेंड करना, आपको समझ में आएगा। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपको।
अगर मैं बोलूंगा कि यहां पे आर का वैल्यू 10 है, आर का वैल्यू 10 है, 10 से आर का वैल्यू 20 हुआ, 10 से आर का वैल्यू 20 हुआ, बढ़ रहा है कि घट रहा है? बढ़ रहा है, लेकिन माइनस लगा इसलिए घट रहा है, ये घट रहा है इसलिए बी क्या होगा, बढ़ रहा है, इसलिए क्या होगा, कर्व्ड ऐसा बना, आर बढ़ते बढ़ते बी का वैल्यू बढ़ रहा है, समझ में आया? लेकिन अगर यहाँ पे बोलूंगा आर का वैल्यू 10 है तब वी का वैल्यू, फिर आर का वैल्यू 20 है, मतलब आर का वैल्यू 20 है मतलब बी का वैल्यू कम हो रहा है क्योंकि प्लस में है, जैसे कि बस फिर ये कम होता जाएगा।